नमस्कार दोस्तों, pathfinder में आप सभी का स्वागत है। modern indian history के lecture नंबर 50 में आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं कांग्रेस के 1938 और 39 के सेशंस को। तो राष्ट्रीय आंदोलन के अंदर अभी तक हम देख चुके हैं कि किस तरह से गांधी जी के नेतृत्व में नॉन कॉपरेशन मूवमेंट और सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट हुआ, लेकिन दोनों ही नाकाम रहे, विफल रहे। तो अब अल्टीमेटली कांग्रेस में जो नई लीडरशिप है नेहरू और बोस की, वो किस तरह से नए डायरेक्शन में देश को या पार्टी को ले जाना चाह रहे थे और उसके कारण कई प्रकार के क्लैशेस होते हैं। lecture नंबर 48 में मैंने आपको बताया था कि किस प्रकार से जवाहरलाल नेहरू 1935, 6 और 7 वाले समय में कांग्रेस में सोशलिज्म को बढ़ावा देना चाहते थे और अलग प्रकार से राष्ट्रीय आंदोलन को चलाना चाहते थे, जो गांधी जी के विचारधारा विचारधारा से थोड़ा सा अलग था। अब 1938 और 39 वाले जो सेशन है और इवन 1940 तक, इन तीन सालों के अंदर सुभाष चंद्र बोस कांग्रेस के लेफ्ट विंग के बड़े नेता के रूप में उभरते हैं, एक बड़े राष्ट्रीय नेता के रूप में, और ये गांधी जी की विचारधारा से असहमत थे। अब इनकी जो ये विचारधारा है ये कांग्रेस को किस तरह से एक क्रिटिकल पॉइंट पर लेकर आती है, इसी की कहानी आज इस lecture में हम जानेंगे, यही हिस्ट्री को हम जानने वाले हैं। तो ये कुछ फोटोग्राफ्स हैं, यहाँ पर आप सुभाष चंद्र बोस और गांधी जी को देख सकते हैं, ये रहे सरदार वल्लभ भाई पटेल। तो ऐसा नहीं है कि ये नेता आपस में लड़ झगड़ रहे थे तो इसका मतलब है कि फिजिकली एक दूसरे से लड़ झगड़ रहे हैं। It was a clash of policy and ideology. तो ये क्या है, इसको डिटेल में समझना जरूरी है, किस प्रकार का ये क्लैश था, और काफी इंपॉर्टेंट है ये थियोरेटिकल पॉइंट ऑफ व्यू से इसको समझना। मेंस में इस पर सवाल आने की पूरी संभावना बनी रहती है। आगे बढ़े उससे पहले आपको बता दूं कि Unacademy ऐप पर आप मुझे यहाँ फॉलो जरूर कीजिए इस आईडी पर, क्योंकि मेरे जितने भी स्पेशल क्लासेस होते हैं उनके अपडेट्स आपको वहां प्राप्त हो जाएंगे if you are following me over there. और lecture के पीडीएफ आप हमारे टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं। 1930 के दशक में कांग्रेस के कई जवान नेता और देश के कई लोग लेफ्ट विंग आइडियोलॉजी की तरफ झुकाव रख रहे थे। उसका कारण यह था कि उन्होंने देखा कि पिछले डेढ़ सौ सालों में अंग्रेजों की जो पॉलिसीज हैं उसने किस तरह से देश का इकोनॉमिक वेल्थ को पूरी तरह से खत्म कर दिया है, देश की धन संपदा पूरी तरह से खत्म हो रही है, क्योंकि ब्रिटिश पॉलिसी, जो ब्रिटिश इकोनॉमिक पॉलिसीज हैं वो कैपिटलिस्ट पॉलिसी थी। इसके बारे में हमने lecture नंबर 18 में डिस्कस भी किया था। I hope आप उसे याद करते हैं, नहीं याद रख सकते तो उसको एक बार रिवाइज कर लीजिएगा। तो यहां पर जो पूरा कैपिटलिस्ट एजेंडा था ब्रिटिश का, कैपिटलिस्ट पॉलिसीज थी, उससे अनइम्प्रेस्ड होकर, उससे इंप्रेस नहीं होकर कई लोग लेफ्ट विंग की तरफ, सोशलिस्टिक वैल्यूज की तरफ झुकाव रखने लग गए। और इसमें प्रमुख थे कांग्रेस के दो बड़े नेता सुभाष चंद्र बोस और जवाहरलाल नेहरू। सुभाष चंद्र बोस बंगाल से एक बहुत ही कैरिज्मेटिक लीडर थे कांग्रेस के। 1921 में जब नॉन कॉपरेशन मूवमेंट अपने चरम पर था, उस समय इन्होंने आईसीएस की नौकरी छोड़ी थी, यानी कि आईएएस सर्विसेज से इस्तीफा देकर ये भारत के आजादी के आंदोलन में कूद पड़े थे एक जवान के रूप में। और उसके बाद ये कांग्रेस से जुड़ गए। 1929 में जब कांग्रेस का सेशन कलकत्ता में हुआ था तो उस समय मोतीलाल नेहरू यहाँ पर प्रेसिडेंट थे, तो इन्होंने बहुत शानदार आयोजन किया था। उस समय इनका काफी नाम हो गया था क्योंकि पूरा जो ये ऑर्गेनाइजेशन है इस अधिवेशन का इन्होंने किया और यहाँ पर एक मिलिट्री परेड करवाई थी जिसका इन्होंने सल्यूट लिया था। इस तरह की मिलिट्री यूनिफॉर्म पहनकर ये बोस खड़े हैं और इन्होंने पूरी परेड का एक मिलिट्री सल्यूट तक लिया था, which was quite revolutionary and radical for that time. तो यहाँ से बोस काफी फेमस भी हो जाते हैं। फिर 1930 के दशक में धीरे धीरे ये बंगाल की राजनीति के अंदर काफी इंपॉर्टेंट होते हैं। Is the most important leader of Bengal in the 1930s। तो धीरे धीरे लेफ्ट विंग पार्टी कांग्रेस के अंदर अपने आइडियाज से लोगों को इंप्रेस कर रही है और एक अलग धड़ा सा बन गया है कांग्रेस में जो लेफ्ट विंग पॉलिटिक्स को सपोर्ट करता है। अब इनको ऐसा लगता है कि नॉन वायलेंस यानी कि जो गांधी जी वाला रास्ता है उससे सरकार, ब्रिटिश सरकार मजबूत हो रही है, आजादी के लिए हमें कुछ नहीं मिल रहा। इससे कांग्रेस के अंदर लीडरशिप का एक क्राइसिस खड़ा हो जाता है। तो वैसे बोस और राइट विंग के जो दूसरे कांग्रेस के नेता थे उनके बीच में थोड़ी सी खाई 1930 के दशक में शुरू हो गई थी। एक छोटा सा इंसिडेंट है, हालांकि वो राष्ट्रीय आंदोलन से रिलेटेड नहीं है। तो देखिए, सरदार वल्लभ भाई पटेल जो कि एक राइट विंग नेता थे कांग्रेस के, उनके बड़े भाई विट्ठल भाई पटेल की जब मृत्यु होती है तब वो अपनी वसीयत में काफी सारा पैसा सुभाष चंद्र बोस के नाम छोड़कर चले गए थे। जब उनकी डेथ होती है, यूरोप में इनकी डेथ हुई थी, तब उस समय बोस इनके प्राइमरी केयर गिवर थे। तो बोस यूरोप में काफी टूर कर रहे थे 1930s में, तो ये उनकी देखभाल कर रहे थे। और विट्ठल भाई पटेल कांग्रेस के एक सीनियर लीडर भी थे और वल्लभ भाई पटेल के बड़े भाई भी थे। तो जब इन्होंने अपनी वसीयत के अंदर तीन चौथाई पैसा सुभाष चंद्र बोस को दे दिया, किसके लिए? कि भारत की आजादी के लिए जो यूरोप में ये कैंपेन चलाया जा रहा है उसको तुम सपोर्ट करो इस पैसे से। तो इससे पटेल काफी नाराज हो जाते हैं और पटेल ने, वल्लभ भाई पटेल ने काफी सवाल उठाए कि ये जो आखिरी वसीयत या लेटर है इस पर किसी डॉक्टर के हस्ताक्षर क्यों नहीं है, ओरिजिनल पेपर जो है वो कहाँ गया, ओरिजिनल विल कहाँ गई। इस वसीयत पर जिन गवाहों के सिग्नेचर्स थे वो सभी बंगाल से थे और सुभाष चंद्र बोस खुद बंगाल से थे, तो इसको लेकर भी सवाल उठाए गए। तो ऐसे में वल्लभ भाई पटेल और बोस के बीच में एक थोड़ी सी खाई आ जाती है। ये मामला कोर्ट तक पहुंचा, वल्लभ भाई पटेल ने कोर्ट में केस किया, एक साल तक ये मामला अदालत में चला और उसमें फाइनली ये फैसला आता है कि विट्ठल भाई का एस्टेट यानी कि उनकी जितनी भी संपत्ति है वो केवल उनके भाई या फिर उनके परिवार को जा सकती है, उनके लीगल एयर्स को जा सकती है। सुभाष चंद्र बोस उनके लीगल एयर नहीं है, तो उनसे उनका रिलेशन नहीं है। हाँ ठीक है, दोस्त हो सकते हैं, सपोर्टर हो सकते हैं, पॉलिटिक्स में साथ में हो सकते हैं, लेकिन जो पैसा है वो उनके परिवार को जाएगा। और अल्टीमेटली वल्लभ भाई पटेल ये केस जीत गए और उन्होंने इस पैसे से विट्ठल भाई मेमोरियल ट्रस्ट की स्थापना करी। अब हालांकि एक कोर्ट केस कोई पूरे राष्ट्रीय पॉलिटिक्स की दशा और दिशा तय नहीं कर सकता है, लेकिन कहीं ना कहीं ये बताता है कि राइट विंग और लेफ्ट विंग के पॉलिटिशियंस के बीच में, दो देश के कांग्रेस के कद्दावर नेता वल्लभ भाई पटेल और सुभाष चंद्र बोस, इनके बीच में किस तरह की खाई आ गई थी। अब बात करते हैं पॉलिटिक्स की। तो देखिए, सुभाष बाबू जैसे इनको कहा जाता था, बाद में इनका नाम नेताजी पड़ गया, नेताजी की उपाधि इन्हें दे दी गई। ये एक अलग प्रकार की पॉलिटिक्स करना चाहते थे और गांधी जी अपनी अलग प्रकार की पॉलिटिक्स करना चाहते थे।
गांधी जी हालांकि सेमी रिटायर्ड हो गए थे 1935-6 वाले समय में, लेकिन उसके बाद 38-39 में फिर से वो थोड़ा सा कांग्रेस सेशंस में एक्टिव हो जाते हैं। अब कांग्रेस के चार लगातार सेशंस गांव में हुए हैं, तो ये बात आपको याद रखनी है, ध्यान में रखना। 37 वाला जो सेशन था वो कहां पे हुआ था? फैजपुर। 38 वाला हरिपुरा, 39 होगा त्रिपुरी में और 1940 का होगा रामगढ़ में। तो ये कांग्रेस का सेशंस का आप कह सकते हो एक रूरल फेज है ये चार सालों का, और इन चारों जगहों की नाम और लोकेशन काफी इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये किसी बड़े शहर के नाम नहीं है, तो आप अक्सर यहाँ पर कंफ्यूज हो सकते हैं। तो याद रखना कि फैजपुर महाराष्ट्र के जलगांव जिले में आता है, हरिपुरा आता है सूरत जिले में, सूरत जो बड़ा शहर है गुजरात का उसी के पास में ये गांव था हरिपुरा। 39 का जो सेशन हुआ था वो हुआ था त्रिपुरी नाम की जगह पर जो जबलपुर के पास में स्थित है, Jabalpur is in Madhya Pradesh today. तो अभी सबसे पहले हरिपुरा सेशन की बात कर लेते हैं। तो हरिपुरा सेशन 1938 ये हुआ था फरवरी 1938 में। बाय the way 1929 के बाद लाहौर सेशन जो हुआ था उसके बाद कांग्रेस का कोई अधिवेशन दिसंबर में नहीं हुआ, तो 1929 तक लगभग सारे सेशन दिसंबर में हुए थे, एक या दो कुछ स्पेशल सेशंस को छोड़ दीजिए। लेकिन 1930 ऑनवर्ड्स जो भी सेशन होते हैं वो कभी फरवरी मार्च में हो रहे हैं, कभी अप्रैल में हो रहे हैं, कभी जून जुलाई में हो रहे हैं। So it keeps on changing. 36 37 वाले जून और जुलाई में हुए थे, अब ये 38 39 वाले फरवरी मार्च में होंगे। तो हरिपुरा में ये सेशन होता है गुजरात में। यहां पर प्रेसिडेंट चुने जाते हैं सुभाष चंद्र बोस। अब जब ये प्रेसिडेंट चुने गए तब इन्होंने सबसे इंपॉर्टेंट काम जो इस सेशन में किया था वो था नेशनल प्लानिंग कमेटी का गठन किया। तो नेशनल प्लानिंग कमेटी का गठन, इस पर बहुत बार सवाल आता है और कंफ्यूज करने के लिए आपको पूछा जाएगा कि वो कौन सा कांग्रेस प्रेसिडेंट था जिसने प्लानिंग कमेटी की स्थापना करी, तो उसका आंसर होगा सुभाष चंद्र बोस। लेकिन प्लानिंग कमेटी के प्रेसिडेंट कौन थे? That was Nehru. तो बोस ने अपने साथी left wing leader Jawaharlal Nehru को यह कहा कि आप इस नेशनल प्लानिंग कमेटी के अध्यक्ष बनिए। तो 1938 के इस सेशन में प्रेसिडेंट बनने के बाद सुभाष चंद्र बोस की पॉपुलैरिटी अपने चरम पर थी। देश विदेश में नेताजी फेमस हो रहे थे, भारत में अलग तरह की पॉलिटिक्स के लिए लोग इनको फेवर कर रहे थे। ये लेफ्ट विंग और थोड़ा सा मिलिटेंट पॉलिटिक्स को सपोर्ट करने वाले नेता थे, ज्यादा एक्शन में बिलीव करते थे, नॉन वायलेंस जैसी बातों में इनका इतना विश्वास नहीं था, पहले था लेकिन धीरे धीरे कम होता जा रहा था। और ये लेफ्ट विंग या सोशलिस्टिक आइडियल्स जो यूरोप में कई देशों में फॉलो हो रहे थे उनसे काफी इंस्पायर्ड थे। और सुभाष चंद्र बोस काफी यूरोप भी रहे थे, 1938 के आसपास ये दो महीने यूरोप के टूर पर भी थे, तो वहां पर भी इनका कद काफी बढ़ गया, देश विदेश के नेता इनको जानने लगे, कई इंपॉर्टेंट देशों के नेताओं से, लीडर्स से इन्होंने मुलाकात भी करी थी भारत की आजादी को सपोर्ट करने की डिमांड को लेकर। तो कुल मिलाकर 1938-39 वो समय है जब सुभाष चंद्र बोस अपनी पॉपुलैरिटी के चरम पर हैं। और इसी समय त्रिपुरी सेशन भी होता है 1939 में, यह भी हुआ मार्च उन्नीस सौ उनचालीस। तो त्रिपुरी गांव है जबलपुर जिले में, मध्य प्रदेश में। तो देखिए यहां पर फिर से बोस बहुत ही पॉपुलर चॉइस थे प्रेसिडेंट बनने के लिए, लेकिन इस बार उनको चुनौती का सामना करना पड़ता है। तो देखो अक्सर क्या होता था कि कांग्रेस के प्रेसिडेंट का चुनाव ज्यादा किसी विरोधाभास के हो जाता था, मोस्टली कंसेंसस कैंडिडेट चूज किए जाते थे कि भाई हम सभी मिलकर इनको सपोर्ट कर देते हैं, और यूनानिमस सा डिसीजन रहता था। ठीक है, चुनाव होगा औपचारिकता के लिए, लेकिन सबको पहले से पता होता था कि हाँ इनको प्रेसिडेंट बनाना है। लेकिन 1939 में ऐसा नहीं होता है। जब बोस ने यह घोषणा करी कि मैं फिर से चुनाव लड़ूंगा प्रेसिडेंट के पद के लिए। तो पहली बात तो ये कि कांग्रेस में एक परंपरा सी थी कि लगातार दो बार कोई एक प्रेसिडेंट नहीं रहता है। जवाहरलाल नेहरू 36-37 में प्रेसिडेंट रहे थे, वो भी एक अपवाद सा था, वो एक एक्सेप्शन सा था, लेकिन वो नॉर्म नहीं बन जाए तो कांग्रेस के कई नेता ये चाहते थे कि नहीं, प्रेसिडेंट नया होना चाहिए। और दूसरा, कांग्रेस के जो राइट विंग नेता हैं वो बोस की पॉलिटिक्स से सहमत नहीं थे। अब इस समय एक और इंपॉर्टेंट चीज होती है कि बोस की तबीयत काफी खराब रहने लगी थी। इनफैक्ट इस सेशन के अंदर उन्हें स्ट्रेचर पर लाया गया था, मतलब उनकी तबीयत इतनी खराब थी, ये रियल फोटो है उस समय का, आप देख सकते हो कि उन्हें स्ट्रेचर पर यहाँ लाया जा रहा है। लेकिन बीमार होने के बावजूद बोस की पॉलिटिक्स धीमी नहीं पड़ी। उन्होंने मिलिटेंट पॉलिटिक्स के फेवर में काफी बड़े-बड़े स्टेटमेंट दिए। मिलिटेंट का मतलब ये नहीं है कि हथियार उठाकर लड़ना शुरू कर दो, मिलिटेंट का मतलब ये है कि अहिंसा जैसे तरीकों से आजादी नहीं मिलेगी, हमें दूसरे तरीके भी अपनाने पड़ेंगे। तो जैसे 1935, 6, 7 में नेहरू पूरी तरह से सोशलिज्म को लेकर कांग्रेस में हावी हो जाते हैं, उसी तरह से मिलिटेंट पॉलिटिक्स को लेकर सुभाष चंद्र बोस भी कांग्रेस सेशंस के अंदर बहुत भाषण देते हैं और वो अपने लीडर्स को, अपने दूसरे लीडर्स को, कांग्रेस वर्किंग कमेटी को सहमत करने की कोशिश करते हैं कि कांग्रेस को उसका रास्ता बदलना पड़ेगा। बोस का कहना था कि जो देश की आजादी का स्ट्रगल है, एंटी इंपीरियल स्ट्रगल, ये बदल रहा है, इसमें बहुत चेंजेस आ रहे हैं और इन चेंजेस से निपटने के लिए नए प्रकार के आइडिया, आइडियोलॉजी और नए प्रोग्राम्स की जरूरत है, और वो इस प्रकार के आइडिया लेकर आते हैं। तो इनके अनुसार जो प्रेसिडेंट का चुनाव है कांग्रेस का, वो ऐसे कैंडिडेट के बीच में होना चाहिए जिनकी अलग विचारधारा हो, जिनके अलग आइडियोलॉजी, प्लान और प्रोग्राम हो। लेकिन अब कांग्रेस के जो दूसरे सीनियर लीडर्स थे, जैसे कि सरदार पटेल, राजेंद्र प्रसाद, जे बी कृपलानी और गोविंद बल्लभ पंत भी थे, इनका ऐसा मानना था कि इस तरह से कांग्रेस प्रेसिडेंट का चुनाव कोई आइडियोलॉजी का चुनाव नहीं है। कांग्रेस प्रेसिडेंट एक तरह से एक कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट है, जो एक गरिमामय पद है। पार्टी ओवरऑल मिलकर अपनी विचारधारा, अपना प्रोग्राम डिसाइड करेगी। एक कॉन्स्टिट्यूशनल हेड या फिर पार्टी का जो अध्यक्ष है, प्रेसिडेंट है उस सेशन का, वो इतना बड़ा एजेंडा तय नहीं कर सकता। तो होता यह है कि इस सेशन से पहले ही पॉलिटिक्स शुरू हो गई थी। फरवरी में सेशन होने वाला था और जनवरी से ही इन नेताओं ने स्टेटमेंट देने शुरू कर दिए। तो अखबारों में रोज कभी सुभाष चंद्र बोस का स्टेटमेंट आ रहा है, फिर उसके विरोध में वल्लभ भाई पटेल या फिर कांग्रेस वर्किंग कमेटी का स्टेटमेंट आ रहा है, उधर गांधी जी कुछ और स्टेटमेंट दे रहे हैं। तो ये पॉलिटिक्स जनवरी 1938 से, जनवरी 1939 से स्टार्ट हो गई थी। बोस के इस प्रकार के स्टेटमेंट्स के विरोध में कांग्रेस वर्किंग कमेटी ने अपना ऑफिशियल स्टेटमेंट जारी किया, जो कि बोस के काउंटर में देखा जा रहा था, यानी कि अपने ही प्रेसिडेंट 1938 में प्रेसिडेंट तो बोस ही थे, उनके खिलाफ एक counter statement Congress working committee जारी करती है और ये कहती है कि आइडियोलॉजी, प्रोग्राम, पॉलिसी ये सब कांग्रेस के प्रेसिडेंट के चुनाव में रेलेवेंट नहीं है, ये सब तो पार्टी मिलकर तय करती है। ये सब कांग्रेस की बड़ी बड़ी जो संस्थाएं हैं, जैसे कांग्रेस वर्किंग कमेटी है जो हमारी केंद्रीय समिति के रूप में काम करती है, वो तय करेगी। ऑल इंडिया कांग्रेस का जो अधिवेशन होगा वो तय करेगा। कांग्रेस प्रेसिडेंट का चुनाव तो मात्र एक औपचारिकता जैसा है, it's like a constitutional head जो पार्टी की एकता को डिनोट करता है। तो पार्टी बिखर ना जाए इस चुनाव से, ये जरूरी है। तो पार्टी के अंदर यूनिटी और सॉलिडारिटी बनी रहे, देश में जो ये आजादी का आंदोलन है ये विभाजित ना हो जाए, तो इसके लिए कांग्रेस प्रेसिडेंट के चुनाव में इस तरह की बातें करना बेमानी है, ये कांग्रेस वर्किंग कमेटी के सदस्यों ने कहा। लेकिन सुभाष चंद्र बोस इससे बैक डाउन नहीं होते हैं। तो अब चुनाव में साफ तौर पर दिख रहा था कि बोस होंगे, उनके सामने कोई ना कोई राइट विंग या फिर गांधी जी के समर्थन के द्वारा खड़ा किया गया कैंडिडेट होगा। तो ये कैंडिडेट चुना गया पत्ताभी सीतारमैया को। तो डॉक्टर सीतारमैया जो हैं ये आंध्र प्रदेश से बहुत कद्दावर नेता थे कांग्रेस के। आप लोग इतिहास में शायद इनका नाम सिर्फ यहां पर पढ़ते हो कि पट्टाभी सीतारमैया को कैंडिडेट बनाया गया गांधी जी के द्वारा, लेकिन ऐसा नहीं है। ये अपने आप में एक बहुत बड़े कद्दावर नेता थे। आंध्र प्रदेश में इन्होंने civil disobedience movement, non cooperation movement के समय बहुत बड़ा रोल अदा किया था। In fact he was not just a politician, ये डॉक्टर भी थे, मतलब डॉक्टर पहले थे, फिर पॉलिटिशियन पॉलिटिक्स में आ गए। उसके बाद इन्होंने आंध्रा बैंक की स्थापना भी करी थी। तो आंध्रा बैंक जो है, जो आज भी चल रहा है, इस आंध्रा बैंक के ये फाउंडिंग मेंबर हैं। तो इनके बहुत सारे, इनके नाम कई सारी उपलब्धियां हैं। आज़ाद भारत में ये मध्य प्रदेश के गवर्नर भी रहे थे, I think Madhya Pradesh ही था, हाँ एमपी के गवर्नर थे ये। तो पट्टाभी सीतारमैया जो है ये दक्षिण भारत में आंध्र प्रदेश से आने वाले काफी पावरफुल लीडर थे। तो गांधी जी जो हैं अब वो बोस की इस आइडियोलॉजी से समर्थित नहीं थे, तो उन्होंने कहा कि पट्टाभी सीतारमैया को चुनाव में खड़ा किया जाए। फर्स्ट चॉइस एक्चुअली मौलाना अबुल कलाम आजाद थे, लेकिन आजाद ने मना कर दिया था चुनाव में खड़ा होने से, ठीक है, क्योंकि आजाद जो हैं वो खुद कलकत्ता से आते थे और आजाद नहीं चाहते थे कि वो बोस के खिलाफ चुनाव लड़ें, तो उन्होंने मना कर दिया गांधी जी को। तो आजाद ने कहा कि आ, मैं नहीं खड़ा होने वाला हूँ। फिर नेहरू को बोला गया तो नेहरू ने भी मना कर दिया, बोला कि मैं तो अभी अभी दो बार प्रेसिडेंट बना हूँ, तो मैं तीसरी बार चौथी बार प्रेसिडेंट नहीं बन, बनूंगा। तो तीसरा गांधी जी की चॉइस थी पत्ताभी सीतारमैया, और ये मना नहीं कर पाए गांधी जी को, he was very close to Gandhi ji. तो पत्ताभी सीतारमैया को कंटेस्टेंट बनाया जाता है, लेकिन एज एक्सपेक्टेड ये बोस के सामने कांग्रेस प्रेसिडेंट का चुनाव हार जाते हैं। चुनाव कितने वोटों से हारे? 1580 वोट मिलते हैं बोस को और 1377 सीतारमैया को। चुनाव हारने के दो कारण थे। पहला ऑफ कोर्स बोस की पॉपुलैरिटी, लेकिन देखो इनको भी वोट तो अच्छे खासे मिल गए 1377, क्योंकि ये गांधी जी के द्वारा समर्थित कैंडिडेट थे। लेकिन एक ऐसा इशू था छोटा सा जो इतना रेलेवेंट नहीं है या फिर कई बार इतिहास की किताबों में आता भी नहीं है। सीतारमैया जो है वो चाहते थे कि तमिल मेजोरिटी डिस्ट्रिक्ट एक आंध्र प्रदेश नाम के राज्य में शामिल किए जाएं, इंडिपेंडेंट इंडिया हो तब, क्योंकि देखो उस समय आंध्र प्रदेश तमिल जो एरियाज थे, मद्रास प्रेसिडेंसी थी, उसका हिस्सा थे। इनकी डिमांड ये थी कि आंध्र स्पीकिंग एरियाज को एक अलग राज्य बनाया जाए और उसमें कई तमिल मेजोरिटी डिस्ट्रिक्ट्स भी आए, ऐसी डिमांड ये कर रहे थे। तो इसको लेकर इन्होंने कुछ बातें कही थी जो आ, कुछ वोट उनसे छीन ले जाती है, क्योंकि जो तमिल एरिया से आने वाले डेलीगेट्स थे वो इस बात से खुश नहीं थे। तो खैर छोटा सा फुटनोट है, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। आप बस मेन इतना सा याद रखिए कि सीतारमैया जो है वो ये चुनाव हार जाते हैं, बोस चुनाव जीत जाते हैं, और ये बोस की जो पॉपुलैरिटी है वो भारत में अपने चरम पर थी इस समय। ये फोटो 1939 के सेशन का ही है, आप देख सकते हैं यहाँ पर कैमरामैन खड़े हैं, लोग हाथ जोड़कर बोस का स्वागत कर रहे हैं। तो जब बोस चुनाव जीतते हैं, सीतारमैया चुनाव हार जाते हैं, तो गांधी जी काफी हताश हो गए। गांधी जी ने ओपनली ये स्टेटमेंट दे दिया कि ये पत्ताभी सीतारमैया की हार नहीं, ये मेरी हार है, ये मेरी पर्सनल हार है।
तो गांधी जी ने जब इस तरह के स्टेटमेंट दिए तो त्रिपुरी सेशन में क्राइसिस आ जाता है। तो ये कांग्रेस का जो 1939 का त्रिपुरी सेशन है, यहां पर tripuri crisis इसे कहा जाता है। क्राइसिस क्यों है? क्योंकि कांग्रेस अध्यक्ष पद को लेकर बोस और गांधी अब आमने सामने थे। गांधी जी सीधे तौर पर बोस का विरोध कर रहे थे, लेकिन सुभाष चंद्र बोस जो हैं उनको भी काफी प्रॉब्लम थी राइट विंग के कांग्रेस नेताओं से। सबसे बड़ी समस्या ये थी कि बोस कहते थे कि पटेल और अन्य राइट विंग के नेता जैसे कि राजेंद्र प्रसाद, ये सभी ब्रिटिश सरकार से समझौता कर लेंगे और फेडरेशन के लिए मान जाएंगे। उस समय एक ऐसी चर्चा चल रही थी कि भारत को एक डोमिनियन स्टेटस दिया जा सकता है, मतलब अंग्रेज सरकार मानी नहीं थी, लेकिन ऐसा लग रहा था कि देखो आज नहीं तो कल जब भी भारत आजाद होगा तो शायद डोमिनियन स्टेटस के रूप में हो जाए, पूर्ण स्वराज नहीं मिलेगा, तो ऐसे में ये वाले नेता उस डील को एक्सेप्ट कर लेंगे, ऐसा बोस को लगता था। और फेडरेशन का मतलब क्या है कि भारत में अलग-अलग जो प्रांत होंगे उनके पास काफी शक्तियां होंगी, केंद्र कमजोर होगा, और इस डील के लिए ये वाले नेता मान जाएंगे। और बोस नहीं चाहते थे कि फेडरेशन बने, बोस बिल्कुल फेडरेशन के खिलाफ थे। उनको लगता था कि केंद्र में ताकतवर सरकार होनी बहुत जरूरी है, और इसी बात को लेकर ये डायरेक्टली राइट विंग के नेताओं पर हमला कर देते थे। इनफैक्ट बोस ने तो ये भी आरोप लगा दिया था कि पटेल और अन्य नेता एक मंत्रियों की लिस्ट तक तैयार करके बैठे हैं कि जब देश आजाद हो जाएगा या डोमिनियन स्टेटस मिल जाएगा तो कौन-कौन मंत्री बनेगा, और इसमें लेफ्ट विंग के नेताओं के लिए कोई जगह नहीं होने वाली है कांग्रेस के, खास करके जैसे जो नेहरू या फिर बोस जैसे लेफ्ट विंग के नेता हैं। और ये वाले नेता जो हैं, ये सारे राइट विंग के जो नेता हैं, ये नहीं चाहते कि एक लेफ्टिस्ट व्यक्ति कांग्रेस का प्रेसिडेंट बने जो इनके इस कॉम्प्रोमाइज और नेगोशिएशन का विरोध करे। यानी कि बोस सीधे तौर पर इन राइट विंग के नेताओं पर आरोप लगा रहे थे, इनफैक्ट गांधी जी पर भी आरोप लगा रहे थे कि अगर ब्रिटिश आपको कोई कॉम्प्रोमाइज देंगे तो आप कॉम्प्रोमाइज कर लोगे। तो बोस को लगता था कि कांग्रेस को इस तरह का कॉम्प्रोमाइज नहीं करना चाहिए, और इन्होंने कांग्रेस के नेताओं से अपील करी इस चुनाव में, यानी 1939 के चुनाव में, कि आप एक ट्रू लेफ्टिस्ट और सच्चा एंटी फेडरेशनिस्ट, यानी कि जो केंद्र में सत्ता मजबूत चाहता हो, ऐसे नेता के लिए वोट डालो। और ऐसा ही हुआ, लोगों ने इनके लिए वोट डाला। और ये कई बातें इसमें से इन्होंने अपनी बायोग्राफी में भी लिखी है। तो इनकी ऑटोबायोग्राफी बोस की, उसका नाम है एन इंडियन पिलग्रिम। तो उसमें इन्होंने साफ तौर पर लिखा है, मैं किसी भी कॉम्प्रोमाइज के खिलाफ हूं ब्रिटेन के साथ, और इससे गांधी जी के जो नेता थे या गांधीयन फिलोसॉफी को फॉलो करने वाले नेता थे वो मुझसे काफी नाराज हो गए थे, क्योंकि उस समय एक ऐसी चर्चा चल रही थी कांग्रेस के लीडरशिप में कि शायद ब्रिटिश गवर्नमेंट अगर डोमिनियन या किसी भी तरह की आज़ादी दे देती है, थोड़ी बहुत स्वायत्तता दे देती है, तो वो हमें स्वीकार कर लेनी चाहिए। इस तरह की सुगबुगाहट थी, चर्चाएं थी, और मैं इसके बिल्कुल खिलाफ था, इसीलिए ये सारे नेता मेरे खिलाफ थे। The Gandhiists did not want to be disturbed in their ministerial and parliamentary work. तो देखो इस समय 37 से 39 के बीच में क्या था, सभी प्रांतों में कांग्रेस की सरकारें बनी हुई थी। तो बोस का यह भी कहना था कि ऑलरेडी कांग्रेस के कई नेता मुख्यमंत्री बने बैठे थे, मंत्री बने बैठे थे, तो ये अपने इस पद को छोड़ना नहीं चाहते थे, कांग्रेस अपने पार्लियामेंट्री वर्क को नहीं छोड़ना चाहती थी। यानी कि 35 36 में तो विरोध कर रहे थे कि नहीं हम सरकारें नहीं बनाएंगे, लेकिन जब सरकारें बन गई तो सबको ये पद काफी अच्छा लगा, सबको पावर बहुत अच्छा लगा, तो ये किसी भी प्रकार के अब आंदोलन के खिलाफ हो गए थे। They had become too comfortable for launching a new struggle. ठीक है, तो किसी भी प्रकार का अब एक बड़ा आंदोलन लॉन्च हो, ये नेता चाहते ही नहीं थे, ऐसा बोस का कहना था।
तो बोस ने जब सीनियर कांग्रेस नेताओं पर इस तरह के आरोप लगाए और इन्हें सीधे तौर पर कॉम्प्रोमाइजर्स कह दिया कि आप तो डील कर लोगे ब्रिटिश सरकार के साथ, तो इससे ये सीनियर नेता ऑफकोर्स नाराज हो जाते हैं और 12 वर्किंग कमेटी के मेंबर्स इस्तीफा दे देते हैं। ये सभी सीनियर कांग्रेस मेंबर्स थे। इनको ऐसा लगा कि ये एक ऐसे प्रेसिडेंट के साथ काम नहीं कर सकते जो ओपनली पब्लिकली अपने साथियों के ऊपर आरोप लगा रहा है। इस पूरे समय में जवाहरलाल नेहरू की क्या पोजीशन थी? तो नेहरू ने कांग्रेस वर्किंग कमेटी के सदस्यों के साथ इस्तीफा नहीं दिया। हालांकि ये बोस के साथ सहमत नहीं थे। इनका ऐसा मानना था कि कांग्रेस के प्रेसिडेंट का चुनाव जो है ये कोई प्रिंसिपल्स या पॉलिसीज का चुनाव नहीं है। प्रेसिडेंट का चुनाव तो देश को, पार्टी को एक रखने का चुनाव है, पॉलिसी वगैरह तो पार्टी तय करेगी। लेकिन फिर भी इन्होंने इस्तीफा नहीं दिया। और नेहरू ने मध्यस्थता करने की भी यहाँ पर काफी कोशिश करी थी, ये जो राइट विंग के नेता थे और बोस थे उनके बीच में, लेकिन ये सारी कोशिशें नाकाम रहती है। तो नेहरू ने उस समय बोस को एक चिट्ठी भी लिखी थी जो काफी मतलब रेलेवेंट चिट्ठी है, मुझे लगता है आज के समय में भी काफी रेलेवेंट है। नेहरू ने बोस को ये लिखा कि मुझे नहीं पता कि आप किसे लेफ्टिस्ट और किसे राइटिस्ट कह रहे हो। The way you use these words in your statements during the presidential contest seem to imply that Gandhi ji and those who are considered as his group in the working committee are rightist leader. यानी कि आपके शब्दों से ऐसा लग रहा है कि गांधी जी और उनके समर्थक राइटिस्ट हैं। Their opponents, whoever they might be, are the leftist. और उनका जो भी विरोध कर रहा है वो लेफ्टिस्ट हो गया आपकी नजर में। तो ये गलत डिस्क्रिप्शन है। मुझे ऐसा लग रहा है कि कई लेफ्टिस्ट नेता जो हैं वो ज्यादा राइट हैं, तो राइट और लेफ्ट का इतना फर्क मुझे नजर नहीं आ रहा, ऐसा नेहरू ने कहा। Strong language and capacity to criticise and attack the old Congress leadership is not a test of leftism. तो पुराने और सीनियर नेताओं पर अटैक करना लेफ्टिज्म की पहचान नहीं होती है। I think the use of words left and right has been generally wrong and confusing. If instead of these words we talked about policies it would be far better. तो अगर लेफ्ट और राइट की बजाय हम देश की पॉलिसी या पार्टी की पॉलिसी की चर्चा करें तो वो ज्यादा सार्थक चर्चा होगी। आप किस पॉलिसी के साथ हैं? एंटी फेडरेशन कोई बात नहीं, अच्छी बात है। आप चाहते हो कि केंद्र बहुत ही मजबूत हो, दैट इज गुड. मेरे ख्याल से ज्यादातर कांग्रेस के मेंबर्स भी यही चाहते हैं और ये कहना गलत है कि वो कमजोर हैं इस रिस्पेक्ट में कि वो फेडरेशन चाहते हैं। तो ये नेहरू और बोस के बीच का कुछ संवाद था, आपको मैं दिखा रहा था। तो अब आप ये देखोगे कि कांग्रेस में जो ये लीडरशिप में खाई आती है, ये बोस और गांधी जी के बीच में आइडियोलॉजी का एक तरह का क्लैश है। ऐसा नहीं है कि बोस को नेता बनने नहीं देना चाहते थे। अक्सर मैं देखता हूं कि इंटरनेट पर इस तरह की कई सारी थियरीज रहते हैं, व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी के ग्रेजुएट्स कई सारी चीजें बताते हैं कि बोस को कांग्रेस से नेहरू ने निकाल दिया या गांधी ने निकाल दिया। किसी ने किसी को कहीं से नहीं निकाला था। मेनली ये डिसीजन था कि कांग्रेस पार्टी की दिशा क्या होगी फ्यूचर में, उसको लेकर ये सवाल था। अब यहां पर आपसे यूपीएससी मेंस में क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि बोस और गांधी के बीच में जो विचारधाराओं का मतभेद था उस पर टिप्पणी करें। तो देखिए मैंने यहाँ पर एक बहुत बढ़िया इस तरह का एक बना दिया है आपके लिए, दोनों बॉक्स के अंदर बता दिए कि किसकी क्या आइडियोलॉजी थी। मैंने पहले नेहरू और गांधी के बीच में जो डिफरेंसेस थे उनको भी इसी तरह से बताया था। तो देखिए बोस को ये लगता था कि लेट 1930s ऐसा समय आ गया है कि कांग्रेस काफी मजबूत है और एक और नए स्ट्रगल की जरूरत है। तो जैसे सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट था, उसी तरह का एक बड़ा आंदोलन लॉन्च करने की आवश्यकता है और रेवोल्यूशन का, क्रांति का वक्त आ गया है लेट 1930s में। गांधी जी को यह लगता था कि अभी देश और समाज इस तरह के आंदोलन के लिए फिर से तैयार नहीं है, अभी कांग्रेस खुद मजबूत नहीं है, कांग्रेस में आपस में बहुत सारे मतभेद हैं और जनता इसके लिए तैयार नहीं है। गांधी जी आपको याद होगा तो अभी सोशल वर्क में पूरी तरह से तल्लीन हो गए थे 1934-35 वाले समय में, और इनको लगता था कि अभी सोसाइटी को और ज्यादा मजबूत होने की पहले जरूरत है। बोस का तो ये मानना था कि त्रिपुरी सेशन में ही अंग्रेज सरकार को अल्टीमेटम दे देना चाहिए कि छह महीने में आजादी दो, नहीं तो नया सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट लॉन्च हो जाएगा। दूसरी ओर गांधी जी कह रहे थे कि पहले हम अपना खुद का घर तो ठीक कर लें। देश में सांप्रदायिक तनाव अपने चरम पर था 1939-40 में, जो भी कम्युनल ऑर्गेनाइजेशंस थे उन्होंने बहुत भाषण दिए थे, जिसके कारण देश में कम्युनल हालात उस वक्त ठीक नहीं थे और कांग्रेस अपने किसानों के बेस में कमजोर हो रही थी। किसान जो हैं वो अपनी अलग संगठनों को बना रहे थे, किसान महासभाएं बन रही थी बिहार उत्तर प्रदेश में, और इन किसान सभाओं के माध्यम से राजनीति हो रही थी। तो कांग्रेस का जो सपोर्ट बेस है वो ऐसा लग रहा था कि उस वक्त शायद थोड़ा कम हो रहा है। तो ऐसे में गांधी जी का मानना था कि ये ठीक समय नहीं है कि सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट लॉन्च किया जाए। सुभाष चंद्र बोस को लगता था कि 1939 में देखो वर्ल्ड वॉर जैसी स्थिति तो बनी रही थी, नाजी जर्मनी के खिलाफ यूके का जो रवैया है उससे साफ पता चल रहा था कि एक लड़ाई तो होगी आने वाले एक या दो साल के अंदर जब भी हो, तो लड़ाई आती हुई नजर आ रही थी। तो ऐसे में बोस को लगता था कि ये सुनहरा मौका है, नाजी जर्मनी यूके पर हमला करेगा, उस समय हमें अपनी आज़ादी किसी भी तरह से ले लेनी चाहिए, मिलिटेंट स्ट्रगल करना पड़े तो कर लेंगे, यानी कि अगर हिंसा का उपयोग भी करना पड़ा किसी तरह से तो वो भी कर लेना चाहिए, हथियार भी उठा लेने चाहिए। गांधी जी का ऐसा मानना था कि ये गलत होगा, हम अगर ब्रिटिश एम्पायर का हिस्सा हैं तो हमें इस तरह से बैक स्टैबिंग नहीं करनी चाहिए, क्योंकि गांधी जी को लगता था कि मॉरली एलाइज यानी कि जो यूके और उसके सहयोगी देश हैं वो ठीक हैं, वो ज़्यादा जस्टिफाइड है, नाजी जर्मनी गलत है, तो इसीलिए अगर युद्ध होता है तो ऐसे में ब्रिटिश एम्पायर के पीठ में छुरा घोंपना सही नहीं होगा। सुभाष चंद्र बोस को पहले ही ऐसा लगता था कि डेमोक्रेसी भारत के लिए बिल्कुल सही तरीका है, लेकिन बाद में उनको लगने लगा कि डेमोक्रेटिक सिस्टम देश के लिए ठीक नहीं है और शुरुआत में कुछ सालों में डेमोक्रेसी देश में नहीं होनी चाहिए, डायरेक्ट अथॉरिटेरियन रूल ये ज़्यादा ठीक रहेगा जिससे कि गरीबी हटाई जा सके, समाज में असमानता हटाई जा सके, उसके बाद में डेमोक्रेसी लानी चाहिए। गांधी जी का अलग ही अपना डेमोक्रेसी का फंडा था। उन्होंने अपनी किताब हिंद स्वराज में ये लिखा है कि राम राज्य होना चाहिए देश में। राम राज्य का मतलब ये नहीं है कि सभी का बराबर रिप्रेजेंटेशन हो, ना ही कोई कॉन्स्टिट्यूशन, आर्मी, पुलिस इसकी आवश्यकता होगी। गांधी जी के इस स्वराज्य में स्टेट, पुलिस इनका इतना बड़ा रोल नहीं था। इन्हें ऐसा लगता था कि जो कम्युनिटीज बनेंगी लोगों की वो अपने आप को गवर्न करने में सामर्थ्यवान होंगी। सुभाष चंद्र बोस अपने आप को सोशलिस्ट कहते थे, ये अपने आप को कम्युनिस्ट नहीं कहते थे। इनका ऐसा मानना था कि मैं कम्युनिस्ट नहीं हूं बल्कि मैं एक सोशलिस्ट हूं। और आजादी के बाद ये कहते थे कि लेफ्टिज्म का मतलब ही सोशलिज्म होगा, देश को फिर से बनाना होगा समाजवाद के प्रिंसिपल्स पर, साम्यवाद इसको ये कहते थे। इन, इन्होंने ये टर्म यूज किया था बोस ने, साम्यवाद। तो जो नया देश बनेगा, आजाद भारत होगा, इसमें इकोनॉमिक फ्रीडम ही सबसे इंपॉर्टेंट है। तो पहले आर्थिक तौर पर प्रगति होगी, उसके बाद राजनीतिक प्रगति का मतलब है या उसका जस्टिफिकेशन होगा। After an initial phase of authoritarian rule, Bose dreamt of a new India and happy India on the basis of eternal principles of liberty, democracy, socialism. तो शुरुआत एक अथॉरिटेरियन रूल से होगी ताकि गरीबी मिटाई जा सके, असमानता कम हो सके, उसके बाद में डेमोक्रेसी को हम पूरी तरह से बढ़ावा दे सकते हैं। गांधी जी कैपिटलिज्म और पश्चिमी सोशलिज्म यानी समाजवाद दोनों को नकार देते थे। कैपिटलिज्म को तो नकारते थे क्योंकि उसमें बहुत ज्यादा ग्रीड है, और सोशलिज्म उन्हें पसंद नहीं था क्योंकि यूएसएसआर जैसे सोशलिस्ट देश भी लगातार इंडस्ट्रियलाइजेशन कर रहे थे, बहुत तेजी से वहां पर फैक्ट्रियों का विकास हो रहा था, बड़े स्तर पर यूएसएसआर बहुत प्रगति कर रहा था। नाइनटीन थर्टीज में यूएसएसआर दुनिया का सबसे तेजी से उभरता हुआ देश था। तो जहां पश्चिमी देश, अ, फाइनेंशियल क्रैश से अभी भी जूझ रहे थे, वहीं पर यूएसएसआर ने बहुत जबरदस्त तरक्की करी थी नाइनटीन थर्टीज में। तो उन्हें ऐसा लगता था कि ये मॉडल भी गलत है, इतनी सारी इंडस्ट्रीज बनाने का कोई मकसद नहीं है, मतलब नहीं है भारत में। गांधी जी का जो डेवलपमेंट प्लान था उसको सर्वोदय प्लान भी कई बार कहा जाता है, जिसमें गांव सबसे इंपॉर्टेंट थे। तो विलेज बेस्ड स्मॉल यूनिट्स होनी चाहिए, छोटे-छोटे कारखाने, छोटे-छोटे उद्योग, ये ज्यादा महत्वपूर्ण है। और जो भी प्रोडक्शन होगा वो लोकल खपत के लिए होगा। ऐसा नहीं है कि आप फैक्ट्री लगाकर बैठे हो और विदेशों में एक्सपोर्ट हो, ऐसा नहीं है। प्रोडक्शन लोकल मार्केट्स के लिए होना चाहिए, ना कि दूर दराज के मार्केट्स के लिए। तो ये गांधी जी का मॉडल था। बिल्कुल ऐसा नहीं कह सकते कि डिफरेंट है, मतलब ऐसा नहीं कि विरोधाभासी है, लेकिन हाँ थोड़ा सा डिफरेंट है, विरोधाभास है, बिल्कुल ऑपोजिट एंड पर नहीं कह सकते। फिर जहां तक मॉडर्नाइजेशन की बात है तो सुभाष चंद्र बोस का तो ये मानना था कि सोवियत यूनियन की तरह हमें भी तेजी से देश को इंडस्ट्रियलाइज करना होगा, और यही एक तरीका है कि भारत में जो एग्रीकल्चरल लेबर है वो सभी काम पर लग जाए इंडस्ट्रीज के अंदर। और भारत इतना पिछड़ा हुआ इसीलिए है क्योंकि हम साइंस पर ध्यान नहीं दे पाए, खास करके हथियारों पर। हथियारों का मैन्युफैक्चरिंग भी भारत को बहुत तेजी से करना होगा और मॉडर्नाइजेशन की बहुत जरूरत है, खेती से काम नहीं चलेगा। गांधी जी बड़े स्तर पर इंडस्ट्रियलाइजेशन के खिलाफ थे। इन्हें लगता था कि अगर ज्यादा मशीन्स आ गई तो लोग कहाँ काम करेंगे, लेकिन ऐसा नहीं है कि गांधी जी बिल्कुल मशीन्स के खिलाफ थे। वो ऐसा कहते थे कि मशीन ऐसी हो जो अगर एक आदमी का काम कर रही है, अगर एक मशीन पचास सौ लोगों का काम कर रही है तो फिर वो भारत के लिए ठीक नहीं है, यहाँ पर लोगों को रोजगार की आवश्यकता है। तो इनका ये स्टेटमेंट था, mechanisation is good when the hands are too few for the work intended to be accomplished, it is an evil when there are more hands than required for the work as it is in the case of India. तो इनको इंडस्ट्री और बिजनेस चाहिए थे, लेकिन डिसेंट्रलाइज्ड स्मॉल स्केल कोऑपरेटिव, छोटे स्तर पर बिजनेसेस और कोऑपरेटिव्स चलें, जैसा कि भारत में प्राचीन समय में होता था कि विलेज बेस्ड कम्युनिटीज या इकोनॉमीज थी, उस तरह का सिस्टम वापस आए। दोनों की विचारधारा एजुकेशन को लेकर भी अलग थी। बोस का मानना था कि भारत में मॉडर्न उच्च शिक्षा होनी चाहिए, खास करके टेक्निकल फील्ड्स में, क्योंकि देश का रिकंस्ट्रक्शन, इंडस्ट्रियलाइजेशन तभी होगा जब हमारे पास साइंटिस्ट होंगे, साइंस पढ़े हुए स्टूडेंट्स होंगे, और इसके लिए अगर जरूरत पड़ी तो छात्रों को बाहर भेजना पड़ेगा। हमें भारत के छात्रों को विदेशी यूनिवर्सिटीज में भेजकर उन्हें ट्रेन करना होगा, क्योंकि भारत में अभी इतने अच्छे संस्थान आज़ादी के तुरंत बाद हो नहीं सकते, और जैसे ही ये वापस आए तो तुरंत नई इंडस्ट्रीज बनानी स्टार्ट कर दें। तो उनका जो मॉडल था जिसको वो एडमायर करते थे वो था जापान का और सोवियत यूनियन का। तो जापान ने जिस तरह से तरक्की करी थी उन्नीसवीं सदी में वो काफी काबिल तारीफ था, उसी मॉडल को बोस भारत में फॉलो करना चाहते थे। गांधी पश्चिमी एजुकेशन के बिल्कुल खिलाफ थे। वो तो भारत में अंग्रेजी को भी माध्यम के रूप में नहीं देखते थे। गांधी जी का प्लान ये था कि पढ़ाई जो है वो बिल्कुल लोकल भाषाओं में, वर्नाक्युलर लैंग्वेजेस में होनी चाहिए, अंग्रेजी में भी पढ़ाई ना हो, और पढ़ाई ऐसी हो जो पूरा फुल डेवलपमेंट करे। तो इन्होंने 1937 के अंदर नई तालीम एक प्लान दिया था, एक तरह की नई एजुकेशन पॉलिसी थी जो वर्धा में बनाई गई थी। इस नई तालीम में ये कहा गया था कि सभी के लिए बेसिक एजुकेशन होगी, लेकिन होलिस्टिक डेवलपमेंट है, संपूर्ण विकास होगा बच्चों का, जिसमें पढ़ाई भी हो, हैंडीक्राफ्ट, आर्ट, ड्राइंग और मैनुअल लेबर सब कुछ उनको सिखाया जाए, उनको हाथ का काम भी सिखाया जाए, उनसे मेहनत मजदूरी वाले काम भी थोड़े बहुत करवाए जाएं, आर्ट, ड्राइंग और हैंडीक्राफ्ट जैसी कलाएं भी उनको सिखाई जानी चाहिए। जहां तक देश में केंद्रीयकरण की बात है तो इस पर भी दोनों के विचार अलग थे। बोस ये चाहते थे कि एक केंद्रीय सरकार हो, सेंट्रल पावरफुल गवर्नमेंट हो। अथॉरिटेरियन कैरेक्टर भी उन्होंने काफी दिखाया था, यानी कि देखिए शुरुआत में डेमोक्रेसी की जरूरत नहीं है ऐसा इनको लगता था। देश में डेमोक्रेसी का मतलब ही तब होगा जब पहले आर्थिक तरक्की हो, तो पहले सोशलिज्म के प्रिंसिपल पर चलकर देश में आर्थिक तरक्की हो, उसके बाद हम ऐसा पॉलिटिकल सिस्टम लाएंगे जहां पर डेमोक्रेसी आए। लेकिन शुरुआत में पॉलिटिकल सिस्टम अथॉरिटेरियन टाइप का होना चाहिए, यानी कि थोड़ा बहुत तानाशाही रवैया है तो वो ठीक है। और इनफैक्ट बोस ने ये प्रैक्टिकली दिखाया भी था जब उन्होंने कुछ साल बाद आईएनए का गठन किया, इंडियन नेशनल आर्मी, तो उसमें वो मिलिट्री के लीडर भी खुद ही थे, आजाद हिंद फौज के लीडर भी वही थे, supreme commander, head of state भी वही थे उस सरकार के, प्राइम मिनिस्टर भी वही थे, minister of war, minister of foreign affairs, सब कुछ ये खुद ही थे। इसकी एक कैबिनेट भी बनाई थी इन्होंने, ठीक है, आजाद हिंद की एक इन्होंने कैबिनेट बनाई थी, उस कैबिनेट की मैं बात कर रहा हूं। तो बोस नाजी जर्मनी के आइडिया से काफी इंस्पायर्ड थे। नाजी जर्मनी उस समय काफी तरक्की कर रहा था, 1938-39 तक की बातें कर रहा हूं मैं। उस समय तक इतनी तरक्की जर्मनी में हुई थी 7-8 साल में, तो इससे ये काफी इंस्पायर हुए थे। 38 में जब ये यूरोप गए थे तब जर्मनी के टॉप मिनिस्टर्स वगैरह से इन्होंने मुलाकात भी करी थी। इनफैक्ट जब ये अंग्रेजों की कैद से भागकर भी जाते हैं 1940 में, तब भी ये नाजी जर्मनी जाएंगे और 2-3 साल बर्लिन में रहते हैं जर्मनी में। दूसरी ओर गांधी जी सेंट्रलाइजेशन के खिलाफ थे। इनका मॉडल ये था कि देश में पावरफुल सेंट्रल गवर्नमेंट होनी ही नहीं चाहिए, पूरी तरह से सारा पावर डिसेंट्रलाइज्ड हो, चाहे वो पॉलिटिकल पावर हो या इकोनॉमिक पावर। तो जहां पर अभी वो हमने मॉडल की चर्चा करी थी इकोनॉमी वाले की, गांव के based economy, village based economy हो, गांव के अंदर ये छोटे छोटे इंडस्ट्रीज हो, बड़ी इंडस्ट्री नहीं, सारा लोकल कंजम्पशन हो, ये इनके स्वराज का मॉडल था। Society would be composed of self sufficient village republics और panchayats, panchayats were to be autonomous political institution. तो पंचायत पर इनका काफी ज्यादा जोर था गांधी जी के मॉडल में। बोस अपने मॉडल को साम्यवाद कहते थे। साम्यवाद आज कम्युनिज्म को कहा जाता है, लेकिन ये कहते थे कि कम्युनिज्म नहीं, उसे सोशलिज्म कहना चाहिए। तो बोस का कहना था कि जो सोशलिज्म और फासिज्म ये दोनों यूरोप में जो दिख रहे हैं अभी, यानी उस समय मुसोलिनी की सरकार और जो नाजी जर्मनी की सरकारें थी, उनका एक तरह से जो कुछ कैरेक्टरिस्टिक है स्ट्रिक्ट डिसिप्लिन वाला, वो हमें लेना चाहिए, सोशलिस्टिक प्रिंसिपल सोवियत यूनियन से लेने चाहिए। तो दोनों का मिक्सचर हो, synthesis of modern Europe of socialism and fascism, दोनों आइडियाज को मिलाकर भारत को हमें बनाना चाहिए, तो इससे देश की तरक्की जल्दी होगी।
गांधी जी का दूसरी ओर ये कहना था कि अगर कोई भी सेंट्रल गवर्नमेंट बहुत ज्यादा ताकतवर हो जाती है, increase in power of the state with greatest fear, ये बहुत नुकसान हो सकता है, इससे मुझे बहुत डर लगता है कि कोई एक व्यक्ति देश में बहुत ज्यादा पावरफुल हो जाए, ऐसा कभी नहीं होना चाहिए। Because although while apparently doing good by minimising exploitation, it does the greatest harm to mankind by destroying individuality. तो इससे इंडिविजुअल की जो आइडियोलॉजी है, इंडिविजुअल की जो पहचान है, वो खत्म हो जाएगी और ये तरक्की को अल्टीमेटली रोकेगा। तो इन्होंने एक स्टेटलेस सोसाइटी की भी बात करी थी और इस पर UPSC सीएसई प्रीलिम्स 2020 में पिछले साल सवाल भी आया हुआ है। तो स्टेटलेस सोसाइटी यानी कि जहां पर सरकार का इतना नियंत्रण नहीं है, आर्मी, गवर्नमेंट, इन सब का इतना कंट्रोल नहीं है। इनफैक्ट गांधी जी तो ये भी कहते थे कि आर्मी की जरूरत केवल डिफेंसिव वॉर के लिए है, किसी पर अटैक करने के लिए आर्मी की जरूरत नहीं है। तो आर्मी चाहिए देश को, लेकिन अपना बचाव करने के लिए, ये मिलिट्री प्रिंसिपल होना चाहिए देश का। अगर किसी देश में फासिज्म आता है या रेशलिज्म होता है या असमानता है, तो अल्टीमेटली वो दूसरे देश पर हमला करेगा। तो लड़ाइयों की जड़, गांधी जी ऐसा कहते थे कि यूरोप में इतनी लड़ाइयां हुई इसीलिए रही है क्योंकि वहां पर साम्य ये फासिज्म है, उसके अलावा इकोनॉमिक इनइक्वालिटी है, एक्सप्लॉयटेशन है क्योंकि कैपिटलिस्टिक सोसाइटी है। तो इसका ये सब जो है ये रूट कारण है युद्ध के कारण, युद्ध के लिए, यही यूरोप के अंदर लड़ाई का कारण है। तो मिलिटरिज्म के ये खिलाफ थे कि वर्ल्ड वॉर वन में जो देखा था यूरोप ने, दुनिया ने, उस तरह का मिलिटरिज्म नहीं होना चाहिए। तो अहिंसा के पथ पर ये राम राज्य बने, सेल्फ रेगुलेशन हो, सब अपने आप को कंट्रोल करें, पुलिस की आवश्यकता ना पड़े, ऐसी सोसाइटी होनी चाहिए। तो ये सब स्टेटलेस सोसाइटी का इनका कॉन्सेप्ट था। दूसरी तरफ सुभाष चंद्र बोस का ये मानना था कि मिलिट्री डिसिप्लिन बहुत जरूरी है। ये खुद अपने कॉलेज के समय के अंदर इंडिया डिफेंस फोर्स में थे। ये एक तरह का आप कह सकते हो जैसे टेरिटोरियल आर्मी होती है आज के समय में, कुछ उसी तरह का, या आप कह सकते हो एनसीसी है, उस तरह का ये एक संगठन था। तो वहां पर उन्होंने मिलिट्री ट्रेनिंग भी हासिल करी थी। फिर बाद में इन्होंने 1930 में जब कांग्रेस का अधिवेशन हो रहा था कलकत्ता में, तब एक सेरेमोनियल गार्ड ऑफ ऑनर भी लिया था, जिसमें पूरी मिलिट्री यूनिफॉर्म पहनकर इन्होंने एक परेड करवाई थी जब वहां पर कलकत्ता में कांग्रेस का अधिवेशन था। और इन्होंने कहा कि ये ट्रूप्स हैं, जबकि वो कांग्रेस के कार्यकर्ता थे, लेकिन उनको पूरा मिलिट्री डिसिप्लिन में मार्च करवाया गया था कलकत्ता की सड़कों पर। जहां तक समाज के ढांचे की बात है तो बोस को ऐसा लगता था कि जब समाज में क्रांति आएगी, सोशल रेवोल्यूशन आएगा, तब ना तो कोई जाति पाति का बंधन रहेगा और ना ही ये जो समाज के अंदर ऊंच नीच का भेदभाव है, फर्क है, ये भी नहीं रहेगा। इसकी बजाय एक बराबर इगैलिटेरियन समाज आएगा। बेसिकली सोशलिज्म का जो मेन प्रिंसिपल होता है, कास्टलेस क्लासलेस सोसाइटी, ये सब आएगा और इसमें कास्ट सिस्टम की कोई जगह नहीं होगी। और इन्होंने हमेशा छुआछूत के खिलाफ भी बातें कही और इंटरकास्ट मैरिजेस के भी ये फेवर में थे, उसके सपोर्ट में बोलते थे। दूसरी ओर गांधी जी का अप्रोच ये रहता था कि जाति का फर्क नहीं होना चाहिए, छुआछूत नहीं होना चाहिए, लेकिन वर्ण ठीक है। गांधी जी ये कहते थे कि जाति नहीं हो, लेकिन जो चार वर्ण में समाज का विभाजन हुआ था एंशिएंट टाइम्स में, वैदिक टाइम पीरियड में, वो ठीक है। तो उस तरह का वैदिक टाइम पीरियड जैसा समाज में डिस्टिंग्विश अगर रहता है तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो चार डिवीजन या चार विभाजन वाला समाज होना चाहिए, लेकिन इतनी सारी हजारों जातियां नहीं होनी चाहिए। तो गांधी जी ये तो कहते थे कि हरिजन उत्थान करो, बैकवर्ड को आगे लाओ, लेकिन inter marriage, inter caste marriages के फेवर में ज्यादा उन्होंने कभी स्टेटमेंट्स नहीं दिए। अब बात करते हैं देश में और समाज में महिलाओं की भूमिका के बारे में, तो इस पर भी दोनों के विचार काफी अलग थे। बोस का यह मानना था कि मॉडर्न फेमिनिस्टिक आइडियाज बिल्कुल सही हैं, जहां पर महिलाओं को पुरुषों के बिल्कुल बराबर माना जाता है हर तरह से, चाहे वो समाज में हो, परिवार में हो, देश की पॉलिटिक्स में हो। तो इन्होंने तो ये कहा था कि महिला बिल्कुल बराबर है पुरुषों के और फ्रीडम स्ट्रगल में इनको भी उतना ही सपोर्ट करना चाहिए, उनको भी इतना ही हिस्सा लेना चाहिए जितना पुरुष करते हैं। 1938 में जब ये कांग्रेस प्रेसिडेंट थे और इन्होंने एक प्लानिंग कमेटी बनाई थी, उस समय इन्होंने कहा था कि महिलाओं के लिए एक अलग प्लानिंग कमीशन होना चाहिए। ये बनवाना चाहते थे, लेकिन अल्टीमेटली वो उस प्लानिंग कमेटी की एक सब कमेटी बनकर रह गई। तो उस कमेटी का अध्यक्ष ये बनाना चाहते थे रानी लक्ष्मीबाई रजवाड़े को। रानी लक्ष्मीबाई रजवाड़े डॉक्टर थी और महिलाओं का जो मूवमेंट है, विमेंस मूवमेंट इन इंडिया, उसमें बहुत इंपॉर्टेंट लीडर ये रही थी। 1943 में जब इन्होंने आईएनए बनाया तो आईएनए के अंदर रानी ऑफ झांसी रेजिमेंट बनाया, जिसमें केवल महिलाएं शामिल थी और इसको लीड किया था कैप्टन लक्ष्मी स्वामीनाथन ने, जिनको आगे चल के कैप्टन लक्ष्मी सहगल के नाम से जाना जाता है। दूसरी ओर गांधी जी पर्दा सिस्टम के खिलाफ थे, यानी कि महिलाओं को इतना पिछड़ा मत रखो, पर्दा सिस्टम में मत रखो, फ्रीडम स्ट्रगल में महिलाओं को ज्वाइन करना चाहिए। लेकिन ये जो महिलाओं का ट्रेडिशनल जेंडर रोल था उसमें बिलीव करते थे, यानी कि महिलाओं का स्थान घर में एक घर परिवार को देखरेख करने वाली महिला के रूप में है। ड्यूटी ऑफ मदरहुड की इन्होंने बात करी थी। Duty of motherhood requires qualities which a man need not possess, she is essentially mistress of the house, he is the bread winner, she is the keeper. यानी कि गांधी जी कुल मिलाकर महिलाओं को जो उनका घर में एक घरेलू स्थान होता है, यानी कि बाहर नौकरी नहीं करनी है लेकिन घर में जो सारे रोल है वो पूरे करने हैं, उसके फेवर में ज्यादा थे। तो यहाँ पर भी दोनों में थोड़ा सा विरोधाभास था। चलो, तो ये मैंने आपको सारे बोस और गांधी जी के बीच के जो फर्क हैं, जो डिफरेंसेस हैं, वो सब हमने बता दिए, डिस्कस कर लिए हैं। तो इनको याद रखना, हो सकता है मेंस में पॉलिटिकली मेनली पूछा जाएगा और तो कुछ नहीं, लेकिन इकोनॉमिक, पॉलिटिकल और सोशल प्रिंसिपल्स के बेसिस पर क्या डिफरेंसेस हैं उन पर हमेशा सवाल आने की संभावना बनी रहती है। अब हम फिर से tripuri crisis पर आ जाते हैं। तो देखो, tripuri crisis चल रहा था, गांधी बोस आमने सामने थे और उस समय मेन समस्या ये हो जाती है, जो बाद में राजेंद्र प्रसाद ने अपनी ऑटोबायोग्राफी में उसके बारे में लिखा था, कि गांधी जी और उनके समर्थन वाले नेता जो दूसरे राइट विंग के नेता हैं, वो ये नहीं चाहते थे कि बोस हमें निर्देशित करें, as president agenda Bose set करें और हमें वो काम करना पड़े। तो स्ट्रैटेजी और टैक्टिक्स जो उनकी नहीं है, जो बोस की होंगी, लेकिन उन्हें पूरी करनी पड़ेंगी, ये वो नहीं चाहते थे। वो चाहते थे कि पूरी स्ट्रैटेजी टैक्टिक्स वो भी हम बनाएं और काम भी हम करें, उनकी जिम्मेदारी भी जब हम पर ही आनी है तो ये सारा काम स्ट्रैटेजी बनाने का भी ये हमें ही करना पड़े। ऐसा राजेंद्र प्रसाद ने, जो भारत के फ्यूचर में प्रेसिडेंट बनते हैं, उन्होंने अपनी ऑटोबायोग्राफी में लिखा था। तो त्रिपुरी सम्मेलन में जो कांग्रेस की अंतरकला है ये अपने चरम पर थी और पूरी संभावना लग रही थी कि कांग्रेस दो हिस्सों में विभाजित हो जाएगी, लेफ्ट और राइट। तो जैसा कि सूरत स्प्लिट के समय हुआ था, कुछ उसी तरह का स्प्लिट लग रहा था त्रिपुरी में होगा। बड़ी मुश्किल से कांग्रेस पार्टी का स्प्लिट बच गया क्योंकि बोस इस्तीफा दे देते हैं। अब इस्तीफा क्यों दिया? क्योंकि जैसे ही बोस प्रेसिडेंट बनते हैं तो गोविंद गोविंद बल्लभ पंत जो यूनाइटेड प्रोविंसेस के मुख्यमंत्री थे उस समय और आगे चलकर आजाद भारत में भी ये यूपी के मिनिस्टर, चीफ मिनिस्टर रहे थे, फर्स्ट चीफ मिनिस्टर, तो इन्होंने एक रेजोल्यूशन पास किया कि हमारा पूरा कॉन्फिडेंस पुरानी वर्किंग कमेटी में, नई वाली नहीं जिन्होंने इस्तीफा दे दिया पुरानी वर्किंग कमेटी, उसमें हमारा पूरा भरोसा है और गांधी जी के लीडरशिप में हमें पूरा विश्वास है। कांग्रेस पिछले 20 साल से जो करती आ रही है वो बिल्कुल सही है, ये ऑफिशियल रेजोल्यूशन कहा। और बोस जो नई वर्किंग कमेटी अपनी नॉमिनेट करेंगे, नामित करेंगे, वो गांधी जी की इच्छा के अनुसार होनी चाहिए। तो ये तीन पॉइंट्स इन्होंने इस रेजोल्यूशन में रखे गोविंद बल्लभ पंत ने। गांधी जी ने इस रेजोल्यूशन को नकार दिया, उसे रिफ्यूज कर दिया। उन्होंने कहा कि ये बात गलत है कि अगर कोई कांग्रेस का प्रेसिडेंट बना है तो मेरे अनुसार कैसे वर्किंग कमेटी हो सकती है। तो बोस को उन्होंने कहा कि आप अपनी वर्किंग कमेटी बनाइए, जैसी आपकी मर्जी है उस तरह के नेताओं को आप वर्किंग कमेटी में रखिए, आपको लेफ्ट विंग के नेता रखने हैं तो आप उन्हें रखिए। नेहरू लगातार मध्यस्थता करने की कोशिश कर रहे थे राइट विंग गांधी और बोस के बीच में, लेकिन बोस इस पूरे घटनाक्रम से नाराज हो जाते हैं और अल्टीमेटली वो इस्तीफा दे देते हैं। उन्हें समझ में आ गया कि वो अगर प्रेसिडेंट रहेंगे तो भी वो अपना प्रेसिडेंसी को अच्छे से यूटिलाइज नहीं कर पाएंगे क्योंकि कांग्रेस के कई सीनियर नेता उनके खिलाफ हैं। तो ऐसे में बोस इस्तीफा दे देते हैं और राजेंद्र प्रसाद को उनकी जगह कांग्रेस का इंटरिम प्रेसिडेंट एक तरह से बनाया जाता है। तो जब अगर कभी आप क्वेश्चन देखेंगे एग्जाम में तो क्वेश्चन में पूछा जाएगा कि प्रेसिडेंट कौन चुना गया, तो चुना गया था सुभाष चंद्र बोस को, लेकिन बाद में उन्होंने इस्तीफा दे दिया तो राजेंद्र प्रसाद को बना दिया गया बाद में एक तरह से कार्यकारी अध्यक्ष। तो अगले एक साल राजेंद्र प्रसाद अध्यक्ष रहे थे। 1940 में जो नेक्स्ट सेशन होगा रामगढ़ में, वहां पर मौलाना अबुल कलाम आजाद को कांग्रेस का अगला प्रेसिडेंट चुना जाएगा। अब बोस प्रेसिडेंसी तो छोड़ देते हैं, लेकिन याद रखना कि अभी भी वो बंगाल प्रांतीय कांग्रेस के अध्यक्ष थे, जो बंगाल की प्रोविंशियल कांग्रेस कमेटी थी उसके वो अभी भी अध्यक्ष थे। लेकिन अब वहां पर भी उन्होंने कांग्रेस के कुछ एजेंडा को मानने से मना कर दिया और इन्होंने कहा कि कांग्रेस के खिलाफ प्रोटेस्ट करो। एआईसीसी रेजोल्यूशन जो कुछ लेकर आई थी उसके खिलाफ इन्होंने कहा कि प्रोटेस्ट किया जाए, और ये प्रोटेस्ट कौन करेगा? उन्होंने एक नई पार्टी बना दी अपनी, फॉरवर्ड ब्लॉक। अब ये फॉरवर्ड ब्लॉक कांग्रेस के अंदर एक अलग ब्लॉक है, it is a bloc within the Congress party. तो इसमें लेफ्ट विंग के सभी वो नेता हैं जो सुभाष चंद्र बोस से सहमत थे और इन सब ने मिलकर फॉरवर्ड ब्लॉक बना दिया। इसको लॉन्च किया गया था उत्तर प्रदेश के यूनाइटेड प्रोविंसेस के उन्नाव में। तो उन्नाव में इन्होंने फॉरवर्ड ब्लॉक को लॉन्च, लॉन्च किया और ये फॉरवर्ड ब्लॉक जो है मई उन्नीस सौ उनचालीस में, यानी कि कुछ ही महीने बाद जब इन्होंने इस्तीफा दिया था कांग्रेस प्रेसिडेंसी से, तब बनाया जाता है। हालांकि कई जगह आपको ये 1940 लिखा हुआ मिलेगा क्योंकि इनका जो पहला ऑल इंडिया सम्मेलन है वो 1940 में होता है। आई थिंक 22 जून या 22 जुलाई की कुछ डेट है, डेट कोई पूछेगा नहीं आपसे। तो उस समय इन्होंने अपना ऑल इंडिया सम्मेलन रखा था, जैसे कांग्रेस का सम्मेलन होता था वैसे ही फॉरवर्ड ब्लॉक का भी 1940 में सम्मेलन हुआ था, 22 जून की डेट थी और उसी दिन को फॉरवर्ड ब्लॉक पार्टी खुद अपना फाउंडिंग डे मानती है। तो पहले क्या था, ये कांग्रेस का ही एक पार्ट था। एक साल तक इसी के माध्यम से सुभाष चंद्र बोस अपनी पॉलिटिक्स करते हैं, लेकिन फिर 1940 में उन्हें ब्रिटिश अरेस्ट कर लेते हैं, हाउस अरेस्ट में रखते हैं और फिर वहां से वो भागकर चले जाते हैं नाजी जर्मनी। तो ये फॉरवर्ड ब्लॉक एक तरह से थोड़ा धीमा पड़ गया और उसके बाद आजादी के बाद फॉरवर्ड ब्लॉक एक अलग लेफ्ट विंग पार्टी के रूप में उभरता है। तो फॉरवर्ड ब्लॉक फिर कांग्रेस का हिस्सा नहीं रहा, आजादी के बाद ये एक अलग पार्टी बन गई। लेकिन जब ये बना था तो ये बना किस प्रकार से था, कांग्रेस के अंदर ही लेफ्ट विंग नेताओं का एक हिस्सा है। So it is like the forward bloc, जो ज्यादा आगे चल रहे हैं, नाम से ही समझ रहे हो आप कि हम आगे बढ़ रहे हैं और आप पीछे रह गए हो, ये दर्शाते हुए फॉरवर्ड ब्लॉक को बनाया गया था।
तो जब जुलाई 1939 में फॉरवर्ड ब्लॉक ने मना कर दिया कि हम एआईसीसी के एजेंडा को नहीं मानेंगे और उसके खिलाफ प्रोटेस्ट करेंगे, तो कांग्रेस वर्किंग कमेटी, केंद्रीय वर्किंग कमेटी ने यह निर्णय लिया कि सुभाष चंद्र बोस के खिलाफ डिसिप्लिनरी एक्शन लेना जरूरी है। तो इन्हें बंगाल प्रोविंशियल कांग्रेस कमेटी की प्रेसिडेंसी से भी हटा दिया गया। तो ये प्रांतीय कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष थे, उसके पद से भी इन्हें हटा दिया जाता है और अगले 3 साल तक इन्हें कांग्रेस में किसी भी पद पर रहने से बैन कर दिया जाता है। तो एक तरह से सुभाष चंद्र बोस का for all practical purposes Congress से निष्कासन हो चुका है। याद रखो, ऑफिशियली कांग्रेस से इन्हें निकाला नहीं है, लेकिन आप पद पर नहीं रह सकते और 3 साल तक कोई चुनाव आप कांग्रेस के अंदर नहीं लड़ पाओगे या फिर कोई भी पद पर नहीं रह सकते हो। तो वैसे भी बोस अपनी सारी पॉलिटिक्स अगले 1 साल तक फॉरवर्ड ब्लॉक के माध्यम से ही करते हैं। तो इस तरह से बोस कांग्रेस के सिस्टम से 1939 में पूरी तरह से बाहर आ जाते हैं। 1940 तक वो देश में थे, एक साल तक उन्होंने देश भर में घूम घूम के फॉरवर्ड ब्लॉक की पॉलिटिक्स को आगे बढ़ाया, लेकिन उसके बाद उन्हें अल्टीमेटली देश छोड़ के जाना पड़ा क्योंकि अंग्रेजों ने उन्हें घर में नजरबंद कर दिया था। अब नेक्स्ट lecture में हम डिस्कस करेंगे कि कैसे वर्ल्ड वॉर टू शुरू हुआ और कैसे पाकिस्तान की डिमांड आनी स्टार्ट होती है। ठीक है, तो अब वर्ल्ड वॉर टू आने वाला है, 1939 आ चुका है। अगर आपको ये lecture अच्छा लगा तो इसे लाइक जरूर करें, यूट्यूब को उससे पता चलता है कि lecture अच्छा है। चैनल को सब्सक्राइब करें, अभी तक हमारे आधे व्यूअर्स जो हैं वो चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं, तो हमें ये डेटा पता चल जाता है। तो आप लोग प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। आप अपने जो अन्य एस्पिरेंट फ्रेंड्स हैं उनसे भी रिक्वेस्ट करें कि pathfinder को देखें, उसे सब्सक्राइब करें। जितना आप सब्सक्राइब करोगे, जितना आप लाइक करोगे वीडियोस को, उतना हम ग्रो करेंगे, उतना आपके लिए और बेहतर कंटेंट ला पाएंगे। तो इसी के साथ आपका ये lecture आज का हम समाप्त कर रहे हैं। लेकिन अगर आप UPSC एग्जाम की तैयारी कर रहे हो और आप मुझसे लाइव पढ़ना चाहते हो, मतलब ये तो जैसे रिकॉर्डेड लेक्चर्स हैं, लेकिन अब आपको लाइव पढ़ना है तो आप Unacademy प्लेटफॉर्म पर आकर हमसे लाइव पढ़ सकते हैं। भारत के सभी बेस्ट एजुकेटर्स यहाँ पर पढ़ाते हैं। तो दो तरह की क्लासेस हैं, special classes which are free and then there are some paid classes जिनके लिए आपको एक सब्सक्रिप्शन लेना होगा। तो प्लस या आइकॉनिक दो प्रकार के सब्सक्रिप्शन है, दोनों के बेनिफिट्स यहाँ पर लिखे हुए हैं। आइकॉनिक का मेन फायदा ये है कि आपको यहाँ पर एक पर्सनल मेंटोर अवेलेबल करवा दिया जाएगा। अब आप जो भी सब्सक्रिप्शन लेते हैं उसमें आपको 10% फ्लैट डिस्काउंट मिल जाएगा अगर आप महिपाल कोड का यहाँ पर इस्तेमाल करें। तो ये प्राइसेस आपको नजर आएंगी ऐप पर, ये आपको पे नहीं करनी है। यहाँ पर कोड आप डालिए महिपाल और आपको ये प्राइस पे करनी होगी। ऑप्शनल सब्जेक्ट के कोर्सेज भी यहाँ अवेलेबल हैं और ये सारे कोर्सेज हम ईएमआई पर भी आसानी से आप लोगों के लिए अवेलेबल करवा देते हैं। तो इसके लिए आपको एक महीने का छोटा सा अमाउंट पे करना है और आप अपनी पढ़ाई निरंतर जारी रखिए। ईएमआई कैसे अवेल करनी है, इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में जो पहला लिंक है, गूगल फॉर्म है, उसको भरिए और पूरा प्रोसेस आपको वहां से समझ में आ जाएगा। इस वक्त मेरा एक ऑनगोइंग NCERT Polity कोर्स है प्लस प्लेटफॉर्म पर, उसको आप ज्वाइन कर सकते हैं if you are a plus subscriber. और अभी 31 अक्टूबर आखिरी डेट है। हमारे कुछ स्पेशल ऑफर्स चल रहे हैं, जैसे कि 9 मंथ 3 मंथ्स के सब्सक्रिप्शन पर आपको बहुत अच्छा डिस्काउंट मिल जाएगा। 1 year subscription is the best if you ask me, क्योंकि इसमें आपको ऑप्शनल जी ऑप्शनल जीएस दोनों की टेस्ट सीरीज और नोट्स ये भी साथ में फ्री मिल जाता है। और एक साल की तैयारी मिनिमम चाहिए अगर आप 22-23 का एग्जाम क्रैक करना चाहते हैं तो। So go for this 1 year subscription, I think this is the best one that you can. ये आपको 57,000 रुपीज़ में, 700 रुपीज़ में अवेलेबल होगा, लेकिन इसमें जीएस और ऑप्शनल दोनों की क्लासेस हैं, दोनों की टेस्ट सीरीज हैं और जीएस के कंप्लीट नोट्स भी साथ में आपको मिल जाएंगे। हमारी कुछ फ्री टेस्ट सीरीज हैं, इनका भी आप फायदा उठा सकते हैं। हर वेडनेसडे को नए बैचेस बनते हैं, so do join them on plus. Plus platform पर रेगुलर बैचेस बनते हैं, हर वेडनेसडे को नए बैचेस स्टार्ट हो रहे हैं थर्ड नवंबर से। इनको ज्वाइन करने का फायदा ये है कि आपके लिए एक शेड्यूल तैयार कर दिया गया है, तो आप बैच एनरोल कर लीजिए बैच में और पूरा शेड्यूल आपका चलता रहेगा, शेड्यूल के अनुसार आपकी क्लासेस चलती रहेंगी। Thank you very much for watching this, have a great day.